हेलो सुदेंट्स आज की क्लास में लोग आगे के थेोरोंस देखेंगे जो एंगल मेड बाइट ट्रांसवर्सल विद टू लाइन से डिलेटेड हैं चलिए थेोरों मुझर 5 से देखते हैं इस पर एक ट्रांसवर्सल यहां पर ऐसे ले लेते हैं तो हमारे पास गिवन है कि यह ए बी और दूसरा लाइन जो है सीडी यह पैलर है ठीक है और यह ट्रांसवर्सल ले लेते हैं यह ट्रांसवर्सल ले लेते हैं यहां पर ठीक है इस ट्रांसवर्सल को नेम दे देते हैं इसमें माल लीजिए यहां पर देते हैं एल ठीक है जो एबी को पी पर और सीड को q पर इस तरह से किया कर रहा है इंटरसेक्ट कर रहा है तो क्या कर रहा है कि कि इनके अल्टरेनेट इंटीर एंगल की कि Top लिजिए और उसके बाइसिक्टर होंगे फरल हो तो यहां पर हम लोग का बीःक्थ कॉल दूसरा एंगल यह नहों पुछाएगा जिसके एकॉर्डिंग तो यहां पर यह दोनों पैरलर होगे जो कि हमारे पास यहां पर दिया हुआ है तो पहले given डिख लेते हैं और फिर क्या प्रूब करना उसको देखेंगे गिवन में क्या है कि A, B and C, D are two parallel lines transversal, transversal, L intersects A, B at P and C, D at Q ठीक है अब उसके बाद देखिए यहां पर यहां पर हमेरे पास क्या है कि X, P and Y, Q are the bisector of, bisector of angle A, P, Q and angle C, sorry angle D, Q, P इसका यह bisector है, इसका यह bisector है respectively ठीक है, चलिए अब इसके बाद इसका प्रूब करता है to prove, क्या प्रूब करना है जी, यह जो X, P है पैलर है आपके Y, Q के या Q, Y के, चलिए अब इसका हम लोग यहां पर prove देखते हैं समझे अब इसके बाद इसको चलिए यहां पर इसको देखते हैं यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि हमारे पास ऊपर जो है न, ऊपर कि यह पैलर है यह भी पैलर to CD है, अब लिष सकते हैं, alternate, अल्टर, नेट interior एंगल, alternate, interior एंगल से यह equal हो जाएगा न, जी, चलिए अब इसके बाद क्या करते हैं देखिए, अब देखिए क्या करते हैं, इस में हम लोग one by two से multiply कर देते हैं गां, multiply by, multiply by, multiply by, multiply by, one by two in both sides, one by two says that both sides में हम लोग यहां पर multiply कर देते हैं, देखिए क्या हो जाएगा, one by two of angle a, p, q, और इधर हो जाएगा, one by two of angle d, q, p, ठीकिए, अब देखिए, इस angle का, इस a, p, q का half, यह भी हो जाएगा, यह भी हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यहां पर यह bisector है, आप इसको लिख सकते हैं, कि half of angle a, p, q, जो होगा न, angle x, p, q कर देते हैं, यह वाला angle हो जाएगा, और half angle d, q, p, जो होगा, d, q, p होगा न, तो यह या यह दोनों में से कोई भी, तो यह वाला जाएगा, angle y, q, p, क्यों, क्योंकि यहां पर ही सकते हैं, कि x, p, and y, q, are the bisector of, are the bisector of angle, आपका कौन सा angle है, a, p, q, and दूसरा angle, d, q, p, irrespectively, respectively, ठीक है, चलिए, तो यह दोनों angle, यह यह angle, इस angle के equal हो गया, यह alternate angle के pair हो गया, तो यह इसके parallel हो जाएगा, क्योंकि यह इसका transversal के काम करेगा, यह पर ली सकते हैं, कि by the converge of, converge of, alternate, alternate, interior, angle, alternate interior angle के converge से क्या हो जाएगा, पहुंँ जाएगा, x, y, x, p, sorry, x, p, parallel to y, q, यह इन्हें में प्रूब करना था, तो हमने इसे प्रूब करके दिखा दिया, चलते हैं, next पे, next देखते हैं, theorem number 6, if two parallel lines are intersected by a transversal, then the bisector of any two corresponding angles are parallel, चलिए, तो जैसे इसमें alternate interior angle वाला पिछले theorem देखते हैं, इसमें देखना है हमें, कि जो corresponding angle का को pair लेंगे, तो वो जो होंगे, corresponding angles के pair को bisect करने वाला जो line होंगे, वो parallel हो जाएगे, चलिए, हम लोग यहाँ पे लेते हैं, हमारे पास, यह two given line है, a, b and c, d, ठीक है, दोनों एक दूसरे के parallel है, और इसका एक transversal हमने यहाँ पे ले लिया है, इसको ले लेते हैं, p यहाँ, यहाँ q ले जाते हैं, यह माल लेते intersecting point यहाँ g और यहाँ h ले जाते हैं, ठीक है, समझ रहना, और यहाँ पे हम लोग एक pair of corresponding angle यह और यह वाला angle लेते हैं, तो यह इसका एक bisector हो जाएगा, और दूसरा इसका हम लोग bisector के लिएते हैं, ठीक है, समझ रहना बात को, तो यह दोनो bisector जो होंगे, यह पैलर होंगे, यह हमें दिखाना है, चलिए, इसको यहाँ पर लेते हैं, x और इधर लेते हैं, y, ठीक है, यह h को थोड़ा इधर लिख देते हैं, यह समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, चलिए, अब इसके बात देखिए, हम अर पास given क्या है, पहले इतना दिख लिखते हैं, given, a, b and, c, d, r, two parallel lines, है न, transversal, transversal, p, q, intersect, a, b at g, and c, d at h, ठीक है, x, g, and y, h, r, the bisector of, bisector of, angle, p, g, b, and angle, g, h, d, respectively, ठीक है, ठीक है, चलिए, देखते हैं, अब यहाँ पर हमें, क्या proof करना है, to prove, यह जो x, g, है, यह parallel होगा, y, h, के, यह हमें दिखाना है, चलिए, अब इसको देखते हैं, हम लोग, चलिए, इसका, हम लोग यहाँ पर, proof देखते हैं, यह जो bisector होता है, इस angle को दो equal part में divide कर देते हैं, आपको पता है, अब देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर दिया हुआ है, कि, a, b, parallel है, c, d, तो pair of corresponding angle equal नहीं हो जाएंगे, जी, तो angle, p, g, b, equal to angle, g, h, d, है न, यहाँ पर लिख सकते हैं, corresponding angle axiom से, चीक है, यह चीज एक्वल हो जागा, समझाना बात को, चीक है, अब इसमें both side 1 by 2 से multiply कर देते हैं, लिखते हैं, multiply by, multiply by, 1 by 2 in both side, both side में 1 by 2 से multiply करते हैं, तो 1 by 2 of angle, p, g, b, और इधर 1 by 2 of angle, g, h, d, लेखियें, इस angle पूरे p, g, b, क्या half, यह भी यह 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 भी, दोने में से कोई हो सकता है, तो हम पर ले सकते हैं, angle, p, g, x हो जागा half, और इस पूरे angle का, यह जी, h, d, क्या half, यह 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 दोने में से कोई होते हैं, जी, h, y, हो जागा, g, h, y, equal हो जागा, यह दोने में से क्यों हो रहा है, रीजन देंगे, कि x, g, and y, h, are two by sector, by sectors, of angle, p, g, b, and angle, g, h, d, irrespectively, ठीक है, तो यह जब pair of angle सी, तो यह corresponding angle की pair दिख रहा है, तो यह इसके pair of angle जाएगा, यह पर लिशतना है, कि by the, by converge of corresponding angle, axial, axial, क्या हो जाएगा, यहाँ पर x, x, g, जी जो है न, parallel हो जाएगा, y, h, के, यह हमने probe करके दिखा दिया, चलिए चलते हैं, next, पे, इस देखते हैं, theorem number seven, converge of theorem six, theorem six का यह converge है, is the by sector pair of corresponding angles, found by the transversal, with two given lines are parallel, proved that the given lines are parallel, चलिए, चलिए, दिखे, कहता है, if the by sector pair of corresponding angles, found by the transversal, with two given lines are parallel, अच्छा, वो जो by sector होंगे, पिछले थरह में देखे था न, जी, उसी का वस उल्टा है, समझ लेजी इसको, यहाँ पर, हमारे पास, यह two lines हो गए, हमारे पास यह, two given lines हो गए, इस पर एक transversal लेते हैं, अब इसको थोड़ा समाझ लिजेगा, A, B, and C, D, are two given lines, ठीक है, और यह जो P, Q है, यह आपका transversal हो जाए, इनके corresponding angle के pair का bisector है, यह जो है, पालड है, पहले ही क्या रहा है, bisector जो है, पालड भी होए है, ठीक है, इसको यहाँ लेते हैं, यहाँ पर intersect कर रहा है, G पर यहाँ H पर और इसे लेते हैं, X और इसे लेते हैं Y, तो यह जो देख रहा है, X, G और Y, H, यह दोनों पालड दिया है, तो हमें प्रूब करना कि A, B, C, D के पहले होगा है, ठीक है न जी, और यह दिया हुआ है कि यह bisector है, यह angle, इस angle के equal है, यह वाला angle, इस angle के equal, given में किया है कि A, B, and C, D, A, B, and C, D are two parallel lines, lines, और यहाँ पर लिखे लेते हैं फिर कि इसका जो transversal है, transversal, transversal, P, Q, intersect, A, B, at G, and C, D, at H, ठीक है, और क्या दिया है कि यहाँ पर, X, G, and Y, H, are the bisector of, bisector of, angle P, G, B, and angle G, H, Y, ठीक है, और यहाँ दिया हुआ है कि यह जो X, G, जो है ना, parallel दिया हुआ है, Y, H, के, ठीक है, to prove, to prove, क्या prove करना कि A, B, जो होगा, parallel होगा, C, ठीक है, चलिए, अब हम लोग इसका यहाँ पर यह proof देखते हैं, बहुत यह अच्छा question ने देखिए, इसका proof, यहाँ पर, हमारे पास, यहाँ पर कह रहा है, कि X, G, जो है ना, parallel है, Y, H, के, यह even है, तो यह pair of corresponding angles, जो होगे, यह equal होजाँगे, यह दोनों parallel है, तो यह transversal का काम करेगा, तो यह दोनों यह P, G, X, equal to angle, G, H, Y, corresponding angles, exumes है, corresponding angle, exumes है, हो जाएंगे equal, अब इसमें लोग 2 से multiply कर दोते हैं, क्योंकि इसका double A पूरा angle हो जागा, और इसका भी double A पूरा, क्योंकि यह आपके bisector है, तो दो equal part में डिवर्ट कर दोते हैं, यानि कि इसका double A पूरा, और इसका भी double A पूरा, तो यह लिख सकते हैं, तो यहाँ पर लिख से हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा, multiply by, multiply by 2 in both side, देखें, both side 2 से multiply करने भी क्योंकि जाएगा, 2 angle P, G, X, और यहाँ पर 2 angle G, H, Y, तो इसका double A पूरा, इसका double A पूरा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर कौन सा, P, G, B, और equal to angle G, H, D, ऐसा क्यों हो रहाता हैं, अपर लिख सकते हैं, कि X, G, and Y, H, are the bisector of angle, P, G, B, and angle, G, H, D, ठीक हैं, चलिए, तो यह पूरा angle जब एक से equal हो गया, तो यह तो pair of corresponding angles है, तो यह इसके पहले नहीं हो जाएगाता है, पहले ही सकते हैं, कि भाई, converge of, converge of corresponding, corresponding angle exume, क्या हो जाएगा, corresponding angle exume से, A, B, parallel to CD हो जाएगा, यह हमने यहाँ पर प्रूब करके, दिखा दिया, समझ गए, चलते हैं, next में, next देखते हैं, theorem number 8, if a line is perpendicular to one of the two given parallel line, then it is also perpendicular to the other line, चली देखिए क्या रहा है, कि एक, यहाँ पर हमने देखिए हैं, दो parallel line ले ले लेते हैं, ठीक है हैं, A, B and CD, यह parallel line है, और एक हम लोग perpendicular यहाँ पर ले लेते हैं, यह line L जो है, line L इसको ले लगते हैं, जो कि perpendicular है, किस पर, A, B पर, ठीक है, परपेंडिकुलर है, अच्छा, यह line L जो है, AB को यहाँ सपोस कर रहते हैं कि G पर, और CD को H पर, इंटरसेक कर रहा है, ठीक हैं, तो हम लोग यह दिखाना है, कि यह line L जो परपेंडिकुलर तो CD, यह हमें प्रूब कर लिए, इस पर परपेंडिकुलर है, यहाँ प्रूब कर लाए, यह नहीं का रहा है, कि other line पर परपेंडिकुलर होगा, गीवेन है, AB and CD are two parallel lines, है न, फिरूष के रहते हैं कर रहा है, and a line L which is परपेंडिकुलर to line AB, यह line L जो अब परपेंडिकुलर है, तो प्रूब L जो होगा, CD पर भी परपेंडिकुलर होगा, चलिए हम लोग इसका यहाँ प्रूफ देखते हैं, ठीक है, अच्छा, इसमें देखिए अब क्या करते हैं, यहाँ पर, इसको angle one, angle two कर देते हैं, ठीक हैं, तो अगर हम लोग देखें, AB दिया है parallel CD के, यह given है, तो जब यह AB parallel CD के हैं, तो यहाँ angle one, angle two के equal नहीं हो जागा जी, कैसे होगा angle one, angle two के equal, तो यहाँ पर यह corresponding angle axioms हो जाएगा, corresponding angle axioms, यह क्या हो जाएगा, इकवल हो जाएगा, तो यह दोनों angle equal हो गया, angle one कितना होगा, 90 होगा, क्यों, क्योंकि यह इस पर perpendicular है, तो angle two भी 90 हो गया, तो यह 90 हो गया, यह 90 हो गया, इसको मतलब यह perpendicular है, यहाँ पर नहीं सकते हैं, hence, angle two 90 होने को मतलब क्या, hence, line L perpendicular to CD, यह हमने प्रूव करके दिखा दिया, तो यही आपके इसमें theorem थे, सारे theorem बने बता दिया, नेक्स वीडियो में लोग साइज में चलेंगे, वहां questions को लेगेंगे, आपको हमारा तीन चैनल लोग सुस्क्राइब करना, पहला है pathfinder classes छपरा, pathfinder classes छपरा, दूसरा है आपके पास भारती भावन, रवीकान सर, और तीसरा चैनल है, रवीकान सर, रवीकान सर, RD सर्मा सालुसन, आर डी सर्मा सौलोसन तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे इससे लिटर वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में इससे लिटर नोट्स के लिए गूगल पर जाकर अब जाकर आप सभी क्लासेश के नोट्स उनके प्डियेप को डालोड कर सकते हैं पर सकते हैं इंस्टागाम और फेस्बूक पर जाकर पासफ़ाइब क्लासेश अप्रा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं बूलेंगे थैंक्स पर वाचिंग ने वीडियो कमेंट करके जब बताएं कि हमारे से अनस की वीडियो आप सभी को कैसे लगते हैं थैंक्स पर वाचिंग